हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल में स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, उसी के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको दो चीजें और बताना चाहूंगा, वो भी आप सुन लीजिए। सबसे पहले हमारा एक दूसरा चैनल है, अगर आपने वो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। उस पर आपको फ्री नोट्स, इसके बाद फ्री स्टडी मटेरियल्स मिलेंगे। आपके व्हाट्सएप पे भी आपको फ्री नोट्स वगैरह, डेली पीडीएफ वगैरह सारी चीजें मिलेंगी। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस चैनल का लिंक है, आप उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके बाद साथियों, जो दूसरी खबर है वो मैं आपको बता देता हूं कि अभी हम एक ऑनलाइन कंपटीशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, जिसमें हमारे प्रदीप कौशिक सर हैं और हम हैं मिलके मतलब कंपटीशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। तो उसमें घर बैठे आपको वीडियो सेंड करनी है, उस वीडियो पे वोटिंग के हिसाब से विनर डिसाइड होगा और जो जीतता है, जिसे मतलब ज्यादा वोट मिलेंगे, उसको मतलब कैश प्राइज भी मिलेगा और उसको शील्ड भी मिलेगी। और ऐसा नहीं कि एज की कोई बाउंडेशन है, घर बैठे आपको ये सारी चीजें करनी है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद जैसा कि आपको इंतजार था कि ऐसी क्या न्यूज है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये न्यूज है 27 तारीख की, मतलब 27 की ये न्यूज है, 27 जुलाई की। तो इसमें क्या है कि सरकार ने भरोसा दिलाया है कि जल्द ही जो शिक्षकों की भर्ती होगी, और जैसा आप जानते हैं कि इलेक्शन का टाइम आने वाला है और इसी वजह से मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट इस पर ज्यादा फोकस कर रही है। तो इलेक्शन की वजह से गवर्नमेंट चाह रही है कि जल्द से जल्द शिक्षकों की भर्ती निकाली जाए। और अभी आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने घोषणा की है कि जिन विषयों में शिक्षक नहीं है उनकी जल्द भर्ती की जाएगी। और मतलब प्रदेश में जो शिक्षा व्यवस्था है, शिक्षा की जो गुणवत्ता है, उसको सुधारने के लिए कदम उठाया जा रहा है। मतलब जो भी पद खाली हैं वो पद भरे जाएंगे हरियाणा के अंदर। तो ये एक अच्छी खबर है। हालांकि अब ये जो लग रहा था पहले की वैकेंसीज नहीं आएंगी, नहीं आएंगी, हालांकि इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया भी था कि जो बच्चों की संख्या वो कम होती जा रही है, स्कूल बंद होते जा रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इतनी ज्यादा वैकेंसीज आएंगी। लेकिन फिर भी जितने पद खाली हैं या मतलब जो भी पद खाली हैं उन पर भर्ती जरूर आएगी। और ये एक अच्छी अपडेट है साथियों, और मतलब जो भी वेट कर रहे थे उन सभी साथियों के लिए बहुत अच्छी खबर है, तो आप समझ सकते हैं। और इसमें मतलब काफी अन्य फैसले भी लिए गए हैं, आप स्क्रीनशॉट लेके ये सारी चीजें देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि मतलब जो भी शिक्षा का लेवल है, शिक्षा का स्तर है, उसके, उसको सुधारने के लिए जैसे स्कूल भी बंद हो रहे हैं काफी, तो उनको उनकी मतलब जो लेवल है, शिक्षा का जो लेवल है उसको सुधारने के लिए काफी कदम उठाए जाएंगे। तो अब ये आप समझ सकते हैं, जो टीजीटी लेवल पे भी है, पीजीटी लेवल पे भी है, पीआरटी लेवल पे भी है, मतलब जहां भी शिक्षकों की कमी है वो सारी मतलब जो शिक्षकों की भर्ती है वो निकाली जाएगी। तो हालांकि काफी समय से हमें लग रहा था कि शिक्षकों की भर्ती आएगी नहीं आएगी, लेकिन एक ये एकदम इसके बारे में किसी को उम्मीद भी नहीं थी कि इतना बड़ा फैसला लिया जाएगा। तो आपको मैं बता देता हूं, 27 जो जुलाई है उसका ये न्यूज़पेपर है, आप समझ सकते हैं, ये आप पढ़ भी सकते हैं, और ये आपका दैनिक जागरण न्यूज़पेपर है, उसमें ये खबर आई है। तो ऐसा नहीं है कि कोई चीज फ्रॉड है, आप अपने घर पे भी देख के पढ़ सकते हैं। तो साथियों ये अपडेट है आप लोगों के लिए। वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। इससे जुड़ी हुई और भी जो अपडेट होगी या कोई भी कदम उठाया जाएगा वो आप लोगों को बताया जाएगा, तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जो दूसरा चैनल है उसको भी आप देख लीजिए। तो friends good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।